दोस्तों, VitKund का आज का जो टॉपिक है वो बड़ा जानदार, शानदार, सुपर हिट टॉपिक है। हर किसी के इंटरेस्ट का टॉपिक है, हर कोई इसको जानना चाहता है, लेकिन इसके साथ अपने जीवन काल में कभी भी कोई भी पंगा लेना नहीं चाहता, कोई इसका सामना करना नहीं चाहता। राम राम भाइयों, मैं हूं थारा मैनेजर मनसा VitKund का, स्वागत है आप सभी का। आगे बढ़ेंगे पर एक मीठी सी, प्यारी सी, पुरानी सी गुजारिश जरूर करेंगे। मेरे मुल्क के सम्मानित साथियों, चैनल को लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि जहां वित्त है वहां VitKund है। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन दबा दो ताकि हमारे नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखा करो, बहुत काम आने वाली वीडियो है। मेरे मुल्क के सम्मानित साथियों, आज का फाइनेंशियल एजुकेशन वित्तीय शिक्षा का टॉपिक है नेगोशिएबल instrument act 1881 की धारा 138, 138, यानी cheque bounce का मामला। दोस्तों, अगर किसी ने किसी को अपनी किसी लाइबिलिटी से मुक्त होने के लिए, लोन से मुक्त होने के लिए, किसी कंसीडरेशन के लिए अगर कोई चेक दिया है, कोई चेक काटा है और वो जो चेक प्राप्त करने वाला है वो उस चेक को अपने बैंक शाखा में, अपने खाते में प्रेजेंट करता है और बैंक वाले उस चेक को डिसऑनर कर देते हैं, अनादृत कर देते हैं, चेक को रिटर्न कर देते हैं, तो वो उस चेक के साथ एक रिटर्न मेमो लगाते हैं और चेक जो रिटर्न हुआ है उसका स्पष्ट कारण उस पर लिखते हैं। अगर बैंक ने कारण लिख दिया कि ये इनसफिशिएंट बैलेंस, अपर्याप्त धनराशि, खाते में बैलेंस नहीं है, तो जो चेक प्राप्त करता है वो जो चेक का ड्राइवर है, जो चेक जिसने दिया है, उस पर NI act 1881 के तहत धारा 138 के तहत मुकदमा दायर कर सकता है। लेकिन मुकदमा दायर करने से पहले उसको चेक लिखने वाले को, जिसने चेक दिया है, उसको 15 दिन का डिमांड नोटिस किसी वकील के थ्रू देना होगा और अपने पैसे की डिमांड करनी होगी। अगर अगली पार्टी 15 दिन के अंदर जवाब नहीं देती है, धनराशि नहीं देती है, तो आप NI act के तहत उस पे मुकदमा दायर कर सकते हो। दोस्तों, ये सिविल कोर्ट में भी जा सकता है और ये क्रिमिनल ऑफेंस भी है। अगर सिविल कोर्ट में किसी को जाना है तो चेक का जो अमाउंट है उसके बेस पे उसको न्यायिक शुल्क लगेगा।
और code of civil procedure order 37 के तहत यह 420 420 के अंतर्गत आता है दोस्तों। लेकिन अगर NI Act के तहत किसी को मुकदमा करना है तो उसके पास कौन कौन से दस्तावेज होने जरूरी हैं? वो चेक जो बाउंस हुआ है, वो पंद्रह दिन का नोटिस, डिमांड नोटिस जिसमें डिमांड की गई है अपनी धनराशि की, और जो पंद्रह दिन का नोटिस आपने भेजा है, डाक से भेजा है, तो वो डाक की रिसिप्ट, वो रसीद, और आपके बीच में अगर कोई एग्रीमेंट हुआ है तो, और जो आपने भारतीय डाक से जो नोटिस भेजा है उसका ट्रैकिंग, मतलब अगले को वो नोटिस मिला है कि नहीं मिला है। और जब बैंक को, जब कोर्ट को ये कंफर्म हो जाता है कि एक्चुअल में cheque bounce हुआ था, तो वो आपके मुकदमे को एक्सेप्ट कर लेता है। और जब एक्सेप्ट कर लेता है तो वो चेक लिखने वाले को, चेक देने वाले को सम्मन भेजता है। सम्मन कोर्ट जो है वो भारतीय डाक से, कोरियर से या अपने वाहक के जरिए भेज सकता है। और जहां वो रहता है या नौकरी करता है या बिजनेस करता है, उस पते पर, उस एड्रेस पे कोर्ट भेज सकता है। और जब सम्मन ता, तामील हो जाए, मिल जाए अगली पार्टी को, तो वो अगर तारीखों पे आ जाता है तो कोर्ट उसको जमानती वारंट इशू करता है। अगर वो तारीख पर नहीं आता है तो कोर्ट अरेस्ट वारंट निकाल सकता है। और जब अरेस्ट वारंट निकाल दिया तो पुलिस जो है 24 घंटे में उस अभियुक्त को, उस एक्यूज्ड को कोर्ट में पेश करती है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, और बार बार बुलाने पे नहीं आता है तो अरेस्ट वारंट और नॉन बेलेबल गैर जमानती वारंट इशू हो जाते हैं। ठीक है दोस्तों, अब कोर्ट में अगर किसी ने अपना जो ये अपराध है वो स्वीकार कर लिया एक या दो तारीख में, एक या दो हियरिंग पे, तो सुप्रीम कोर्ट का ये आदेश है कि उस पे कोई जुर्माना नहीं लगना चाहिए, एक रुपए का भी। ठीक है दोस्तों, अगर वो अपने अपराध को स्वीकार नहीं करता है तो कोर्ट अगर एक्यूज दोषी पाया जाता है तो कोर्ट उसको दो साल तक की सजा या जो चेक पे अमाउंट लिखा है उसके दुगने तक की सजा, मान लो चेक एक लाख का है तो दो लाख तक की जुर्माना या जुर्माना और सजा दोनों ही दे सकता है दोस्तों। और एक या दो तारीख पे अगर कोई लोअर कोर्ट में स्वीकार कर लेता है तो कोई जुर्माना नहीं लगेगा। अगर वो बाद में स्वीकार करता है तो अगर लोअर कोर्ट में स्वीकार करता है तो सुप्रीम कोर्ट का यह कहना है कि 10 परसेंट जुर्माने के साथ, मतलब 10 परसेंट तक का जुर्माना कोर्ट उस पर लगा सकता है। यानी कि चेक एक लाख का है तो एक लाख दस हजार रुपए। अगर वो सेशन कोर्ट या हाई कोर्ट में स्वीकार करता है तो पंद्रह परसेंट, मतलब चेक एक लाख का है तो एक लाख पंद्रह हजार तक। और अगर सुप्रीम कोर्ट में स्वीकार करता है तो बीस परसेंट तक, एक लाख का चेक एक लाख बीस हजार रुपए तक। ठीक है दोस्तों। और धारा, क्योंकि 138 के तहत जो मुकदमा होता है वो क्षमा के योग्य होता है अगर वो अपना अपराध स्वीकार कर लेता है तो। अगर अपराध स्वीकार नहीं करता है तो चेक पर जो अमाउंट है उसके दुगने तक या दो साल की कैद या दोनों ही कोर्ट उस पर जुर्माना लगा सकता है या ये सजा का प्रावधान कर सकता है। ठीक है दोस्तों, अगर किसी लोअर कोर्ट ने फैसला सुना दिया तो उसके अगेंस्ट अगर किसी को अपील करनी है तो उसके पास तीस दिन का टाइम होता है दोस्तों। और NI Act का अमेंडमेंट हुआ था 2018 में, उसमें ये एक नया सेक्शन ऐड किया गया था कि अगर कोई चेक प्राप्त करता चेक के ड्राइवर पर केस करता है, मुकदमा करता है धारा 138 के तहत, तो धारा 143 ए के तहत कोर्ट जो है एक्यूज पे 20 परसेंट चेक अमाउंट का 20 परसेंट का जो धनराशि है वो चेक प्राप्तकर्ता को देने का कह सकता है। अगर चेक एक लाख का है तो कोर्ट चेक लिखने के वाले को ये बोल सकता है राहत के तौर पे आप 20 परसेंट जो है पहले ही जो चेक प्राप्त करता है उसको देना होगा आपको। ठीक है दोस्तों, और ये सिविल कोर्ट में भी जा सकता है और ये NI Act के तहत भी ये मुकदमा हो सकता है। दोस्तों, इनसफिशिएंट बैलेंस के अलावा अगर किसी ने चेक काटा है और अपना खाता बंद करवा दिया, तब भी मुकदमा दायर हो सकता है। अगर उसके साइन जो है वो डिफर हैं, तब भी 138 का मुकदमा दायर हो सकता है। अगर उसने चेक काट दिया किसी ने और स्टॉप पेमेंट करवा दी, तब भी मुकदमा दायर हो सकता है। अगर किसी ने गारंटर के तौर पर चेक दिया है तो गारंटर पर भी 138 का मुकदमा हो सकता है। अगर किसी ने अपने पिताजी का जो लाइबिलिटी थी उसको चुकाने के लिए किसी ने चेक काटा है तो 138 का मुकदमा नहीं हो सकता। अगर किसी ने गिफ्ट या दान दिया है और वो चेक डिसऑनर हो गया तो भी धारा 138 का केस नहीं बनता है दोस्तों। तो बहुत बार जो है कोर्ट के, लोअर कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट के, हाई कोर्ट के आदेश आए हैं और वो केस टू केस बेसिस होते हैं दोस्तों। कई बार ये होता है कि अगर मान लो किसी ने चेक काट दिया, वो चेक पे सिर्फ साइन है और अगली पार्टी ने जो है और चीजें उसमें डाल दी, मतलब नाम, पैसा, डेट, तो क्या उस पर मुकदमा हो सकता है? बहुत बार ना सुप्रीम कोर्ट का, हाई कोर्ट के जो फैसले होते हैं दोस्तों, वो केस टू केस बेसिस भी जो है होते हैं। कई बार सर्कमस्टेंसेस, एविडेंस जो होते हैं उस पर भी केस डिपेंड करता है, फैसला जो है वो डिपेंड करता है। दोस्तों, चेक की जो वैलिडिटी है वो तीन महीने की होती है। तो जब चेक हम किसी बैंक में लगाते हैं तो वो जो है चेक की वैलिडिटी का ध्यान जरूर रखें। पहले ये वैलिडिटी छह महीने की होती थी, जिसको अब तीन महीने कर दिया गया है। और जो बैंक से आपको रिटर्न मेमो मिलता है उसके तीस दिन के अंदर आपको मुकदमा दायर करना होता है। और सबसे पहले मुकदमा दायर करने से पहले पंद्रह दिन का डिमांड नोटिस अगली पार्टी को देना होता है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको पसंद आया होगा ऐसी मैं आशा करता हूं, ऐसी मैं कामना करता हूं। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो मेरे बंधुओं, चैनल को लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। राम राम भाइयों।